Hello everyone, welcome back to Inside Home Vlogs तो अभी मैं हो गई हो रेड़ी और आप सब को पता ही होगा कि मैं अभी अपने ससुराल आ चुकी हूँ कानपुर हम लोग जहाँ घर आए हुए हैं तो आज है पांच तारिक और पांच को थी बसंत पंचमी और ये उसी दिन का व्लॉग है तो अभी मैं जा रही हूँ पूजा करने के लिए तो यहाँ पर मैंने सारा समान ले लिया जो मुझे पूजा में चढ़ाना है तो अभी चलते हैं नीचे मेरा जो रूम है वो उपर है और यहाँ मंदिर मेरा नीचे है तो अभी नीचे रूम में आई हूँ और यहाँ पे काफी अंधेरा है क्योंकि लाइट जो है वो चली गई है और इन्वाइटर भी चार्ज नहीं है तो इसले थोड़ा सा अंधेरा है और अभी मैंने पूजा कर ली है तो अब चलते हैं फिर से वापस चट पे और यहाँ पे मैं अभी काट रही हूँ सबजी क्योंकि खाना बनाना है अभी और ठंड है तो अभी हमारे हाँ चूले पे ही खाना बन जाता है और काफी अच्छा लगता है गाओं में गाओं की अभी भी जो पहले की चीजे है वो अभी भी वैसी ही है यहाँ अभी भी चूले पे खाना बनना और यह सारी चीजे काफी अच्छी लगती है तो यहाँ पे मुझे इतना आता तो नहीं है चूले पे खाना बनाना पर फिर भी मैं थोड़ा बहुत लगी रहती हूँ और यहाँ पर मैं सबजी काट रही हूँ आलू और प्याज की सूखी सबजी हम बनाने वाले हैं और साथ में बनी हुई है दाल और चावल रोटी तो यही है आज का खाना गाउ में तो ऐसा होता है कि सुबह खाना बन जाता है फिर वही हमारा लंच होता है फिर साम को सीधा खाना बनता है रात का तो इस तरहे दो बार का खाना सुबह ही बन जाता है और मैं इधर बैठ गई हूँ यहाँ पे मैंने चावल के लिए पानी चढ़ा रखा है और आज साम को हमें जाना है साधी में बुआ के लड़के की साधी है तो वहीं जाना है तो आज मैं आप सभी को वो भी थोड़ा बहुत रिकॉर्ड करूंगी तो दिखाऊंगी कि गाउं में साधियां कैसे होती है तो चलिए अभी साम को मिलते हैं तो बीचवे में ने व्लॉग नहीं बनाया और सीधा हम लोग आ गए हैं साधी में और यहाँ पे अभी हो रहा है डांस तो मंदिर में हमारे यहाँ बिदाई से पहले होती है पूर्जा तो यहाँ पे इधर सब लोग करते हैं डांस तो यहाँ पे बैंडवाजे पे डांस हो रहा है और अभी हम लोग आके हैं नीचे की साइड यह पुरे मंदिर का व्यू है और यह मेरे हांका बहुत अच्छा सा मंदिर है यहीं से बिदाई हो जाती है लड़के की तो यहाँ पे अभी कुआप पुजन की विदी हो रही है यहाँ पे कुआप पूजा जाता है तो इस तरह से गुल-गुल सब लोग गुम गुम के पूजा करते हैं और इसके बाद यहाँ से बरात बिदा हो जाएगी तो फिर हम लोग भी जाएंगे बरात में तो इस तरह से काफी अच्छे रिच्वर्स होते हैं यहाँ पे बहुत अच्छा प्रोग्राम रहता है साधी का और अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीके से सारी ड्रस में होती है तो अभी यहाँ पे मैं भी इदर खड़ी सारी चीजे देख रही हूँ और बहुत टाइम के बाद इस तरह से हमने पार्टी अटेंट की है तो मैं बहुत खुश हूtle हो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और हंबी फाइनली हम लोग आ चुके है बरात तो यहां पे अभी कुछ फ्रोग्राम इंधर रहा है और सब डान्स चरनी में लगे हैं तो यहां पर सब डांस करें और यह सब भी जिस्ते में मेरे भाई लगते हैं कोई पुआ का लड़का कोई कैसे तो इस तरह से सब मेरे भाई लेगे और यह सब इकठे हो जाते हैं तो इतना डांस करते हैं कोई भी सद्दी हो इनका डांस तो होता ही है इनको कुछ भी होस नहीं रहता सिर्फ डांस रहता है तो इस तरह से थी यहां की सद्दी और अभी यह आ गई हो यहां पंडाल में जहां पे खाने पीने का विश्चा होता है तो यहां पे सभी लोग अभी खाना खाने में लगे हुए हैं और बहुत अच्छा लगता है इस तरह से अथर भी बहुत खुस है यहां इसकी पहली पार्टी है मतलब पहली साधी अटेंड कर रहा है बरादाया हुआ है तो यह बहुत ज़्यादा खुस है और गुम गुम के सबकी प्लेट्स में खाना खा रहा है और यह बहुत इंजॉय किया इसको बहुत मज़ा आई है आज तो और यहां पे यह मेरे भी ती और अभी तो आज का व्लाग कैसा लगा कमेंट करके जरूर से जरूर बताना और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक चरूर कर देना और ऐसे काऊं के इच्छे व्लोग में लाने की कोसिस करूंगी तो चलिए फिरहाल इस व्लोग को यहीं पर एंड करते हैं और मिलत हैं कच्छे से व्लोग में तब तक के लिए आप सब अपना बहत ख्याल रखिए बाइबाई एंड टेक क्यार